नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
CBSE board 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं की घोषणा 31 दिसंबर को होगी। केंद्रीय शिक्षा मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने शनिवार को यह जानकारी दी। एक ट्वीट में निशंक ने बताया कि 31 दिसंबर की शाम बोर्ड परीक्षाओं की तारीखों का ऐलान करेंगे। हालांकि शिक्षा मंत्री ने इस सप्ताह की शुरुआत में कहा था कि कोरोना के चलते फरवरी के अंत तक बोर्ड परीक्षाएं नहीं होगी। उल्लेखनीय है कि सामान्य तौर पर प्रैक्टिकल परीक्षाएं जनवरी में और लिखित परीक्षा फरवरी में शुरू होकर मार्च में संपन्न हो जाती है। Central board of secondary education ने इस सप्ताह के शुरू में स्पष्ट किया था कि 2021 की बोर्ड परीक्षाएं ऑनलाइन नहीं, लिखित के रूप में आयोजित की जाएगी। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार झारखंड की राजधानी रांची और आसपास के इलाके में एक बार फिर ठंड का प्रकोप बढ़ गया है। बता दें, दिन में तीखी धूप निकल रही है, जबकि सुबह और शाम में तापमान गिरने से ठंड बढ़ जा रही है। मौसम विभाग ने 27 दिसंबर तक सुबह में धुंध रहने और दिन में आसमान साफ रहने की संभावना बताई है। हालांकि 28 दिसंबर से मौसम फिर करवट लेगा। बता दें, 27 दिसंबर को जम्मू कश्मीर में भारी बर्फबारी की संभावना जताई गई है। इसके 2 दिन बाद झारखंड में इसका असर दिख सकता है। प्राथमिक स्कूलों में बच्चों की 3 जनवरी तक स्थगित रहेगी ऑनलाइन कक्षाएं। झारखंड में सरकारी प्राथमिक स्कूलों के बच्चों की ऑनलाइन कक्षाएं 3 जनवरी तक स्थगित रहेगी। झारखंड शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद ने क्रिसमस एवं नव वर्ष के अवकाश को लेकर इस अवधि में डीजी के साथ कार्यक्रम के तहत डिजिटल कंटेंट नहीं भेजने का निर्णय लिया है। बता दें, विभिन्न जिलों में यह अवकाश अलग अलग तिथियों को पहले से निर्धारित है। जारी आदेश में कहा गया है कि 3 जनवरी तक बच्चों को भेजे जाने वाली डिजिटल शैक्षणिक सामग्री तथा क्विज का संचालन स्थगित रहेगा। झारखंड में नहीं कम हो रही बाल तस्करी। लॉकडाउन की अवधि हो या अनलॉक की, सूबे में बाल तस्करी पर लगाम नहीं लग पा रहा है। बता दें, नाबालिगों को देश के दूसरे राज्यों और शहरों में तस्करी कर ले जाने का खेल लगातार जारी है। इसके प्रयास में तस्कर लगे हुए हैं। रांची रेल मंडल के आंकड़े पर गौर करें तो जनवरी से नवंबर 2020 तक 99 नाबालिगों को तस्करी के चंगुल से बचाया जा चुका है। इसमें 23 लड़के और 76 लड़कियां शामिल हैं। इन्हें ट्रेनों के माध्यम से बहला फुसलाकर अन्य राज्यों में ले जाया जा रहा था। बता दें, झारखंड में सर्वाधिक मामले सिमडेगा और गुमला जिले से सामने आए हैं। मांगे पूरी नहीं हुई तो करेंगे आत्मदाह, झारखंड पुलिस अभ्यर्थी। झारखंड पुलिस में आरक्षी की दूसरी सूची जारी करने की मांग को लेकर सफल अभ्यर्थियों का मोराबादी गांधी प्रतिमा के समक्ष धरना जारी है। धरना को हटाने के लिए शनिवार को एसडीएम मौके पर पहुंचे। उन्होंने सफल अभ्यर्थियों से कहा कि मोराबादी मैदान में धारा 144 लगा हुआ है, इसलिए वे धरना को समाप्त करें।
बता दें, धरना पर बैठे अभ्यर्थी अपनी मांगों पर अड़े रहे। उन्होंने कहा कि जब तक सरकार उनकी मांगें पूरी नहीं करती है तब तक उनका आंदोलन और धरना जारी रहेगा। अभ्यर्थी बसंत ने बताया कि अगर हम लोग के मुख्यमंत्री से वार्ता हो जाती है तो हम लोग धरना को खत्म कर देंगे। अमित कुमार ने कहा कि हम लोगों की मांग पूरी नहीं की जाती है तो हम लोग आत्मदाह करने पर विवश होंगे। पोस्टर चिपकाने वाले सब जोनल कमांडर समेत 3 उग्रवादी गिरफ्तार। साल के अंत में पुलिस को उग्रवादियों के विरुद्ध दूसरी कार्रवाई में बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। बता दें, पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर बड़ी कार्रवाई करते हुए प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन TSPC के sub zonal commander, area commander और पोस्टर चिपकाकर दहशत फैलाने वाले 3 उग्रवादियों को गिरफ्तार कर लिया है। पुलिस को इनके पास से कई सामग्री भी बरामद हुए हैं। कौशल युक्त 33 युवा रोजगार के लिए गुजरात रवाना। कोरोना काल में हजारों लाखों युवाओं का रोजगार छिन गया है, लेकिन अब युवाओं को रोजगार से जोड़ने का प्रयास फिर से शुरू हो गया है। बता दें, इस दिशा में हजारीबाग से 33 कौशल विकास योजना के तहत प्रशिक्षित युवाओं को रोजगार के लिए गुजरात के अहमदाबाद भेजा गया। श्रम नियोजन मंत्री सत्यानंद भोक्ता एवं कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने शनिवार को संयुक्त रूप से हरी झंडी दिखाकर युवाओं को रवाना किया। रघुवर सरकार ने हाथी उड़ाने के नाम पर खजाना खाली कर दिया, बादल पत्रलेख। कोडरमा जिले के चोपनाडीह में आयोजित कार्यक्रम में भाग लेने जा रहे सूबे के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख का चंदवार चौक पर बरही विधायक उमाशंकर अकेला की अगुवाई में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। समारोह को संबोधित करते हुए मंत्री ने हेमंत सरकार के एक वर्ष के कार्यकाल की सराहना करते हुए केंद्र सरकार व झारखंड में पूर्व की रघुवर सरकार को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि पिछली सरकार ने हाथी उड़ाने के नाम पर खजाना खाली कर दिया, इससे विकास की गति धीमी हो गया। झारखंड में 192 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई है, जो रांची से 75, बोकारो 7, देवघर 3, धनबाद 15, दुमका 1, पूर्वी सिंहभूम 45, गिरिडीह 2, गुमला 3, हजारीबाग 8, जामताड़ा 2, खूंटी 1, कोडरमा 3, लोहरदगा 1, पलामू 13, रामगढ़ 10, पश्चिमी सिंहभूम से 3 मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 1,14,146 है, जबकि 1,11,530 लोग स्वस्थ हुए और 1,018 की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या 1,01,88,392 है, जबकि 97,60,848 लोग स्वस्थ हुए और 1,47,659 की मृत्यु हो गई। भारत में नए केस 18,575 मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस 2,77,092 है, वहीं झारखंड में एक्टिव केस 1,598 है। सरकार के प्रथम वर्षगांठ पर आयोजित कार्यक्रम की तैयारियों का अधिकारियों ने लिया जायजा। सरकार के प्रथम वर्षगांठ पर मोराबादी में आयोजित होने वाले कार्यक्रम की तैयारी जोर शोर पर है। बता दें, इस क्रम में शनिवार को तैयारियों का जायजा लेने पुलिस प्रशासन के अधिकारी मोराबादी मैदान पहुंचे। नगर विकास सचिव विनय चौबे, पर्यटन सचिव पूजा सिंघल और उपायुक्त छवि रंजन ने कार्यक्रम की तैयारियों का जायजा लिया। सरकार के प्रथम वर्षगांठ के मौके पर लगभग 3000 लोगों के कार्यक्रम में शामिल होने का अनुमान है, जिसे देखते हुए कोविड-19 मद्देनजर तैयारी की जा रही। बता दें, कार्यक्रम के दौरान कई नई योजनाओं का शुभारंभ राज्य के सीएम hemant Soren करेंगे।
विपरीत परिस्थितियों के बीच लक्ष्य हासिल करेंगे उरांव। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष वित्त तथा खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव एक दिवसीय दौरे पर शनिवार को लोहरदगा पहुंचे। उरांव ने अपने प्रवास के दौरान कांग्रेस जनों एवं आम लोगों की समस्याएं सुनी और समस्याओं के समाधान का भरोसा दिलाया। इस दौरान लोहरदगा प्रशासनिक अधिकारियों के साथ बैठक कर उरांव ने आवश्यक दिशा निर्देश भी दिया। ठंड को देखते हुए अलाव की व्यवस्था एवं गरीबों तक कंबल पहुंचाने का भी निर्देश दिया। जनसंख्या के आधार पर वैश्य समाज को आरक्षण दे राज्य सरकार, रघुवर दास। झारखंड सरकार वैश्य समाज को जनसंख्या के आधार पर आरक्षण दे। राज्य सरकार 6 माह में सर्वेक्षण का कार्य कर जनसंख्या के आधार पर वैश्य समाज को आरक्षण दे और यह कोई भी भीख नहीं बल्कि अधिकार है। यह अधिकार हमें संविधान ने दिया है, यह हमारा हक है और इसे हम लेकर रहेंगे। उक्त बातें पूर्व मुख्यमंत्री सह भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने शनिवार को झारखंड वैश्य मोर्चा द्वारा आयोजित वैश्य कार्यकर्ता सम्मेलन के दौरान कही। माओवादियों ने पोस्टर लगाकर 6 इंच छोटा करने की धमकी दी। झारखंड के चतरा जिला में सदर थाना क्षेत्र के बधार में भाकपा माओवादी के नाम पर पोस्टर साटकर कई लोगों को 6 इंच छोटा करने की धमकी दी गई है। पोस्टर में पंचायत समिति सदस्य के पति, भूमाफिया और पूंजीपतियों को बिचौलियागिरी छोड़ने के लिए चेताया गया। बता दें, सुधार नहीं होने पर नए साल में हत्या की धमकी दी गई है। सेहत योजना की झारखंड में भी चर्चा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को जम्मू कश्मीर में आयुष्मान भारत योजना की तर्ज पर सेहत योजना लॉन्च किया है। इसमें खास बात यह है कि हर व्यक्ति को इलाज की गारंटी मिल गई है, चाहे वह गरीब हो या फिर अमीर। इस तरह उत्तराखंड सरकार ने भी आयुष्मान योजना के तरह सभी व्यक्तियों का बीमा कराया है। बता दें, अब झारखंड में भी इस मॉडल की चर्चा तेज होने लगी है। क्या इलाज की गारंटी सभी को नहीं मिलनी चाहिए, यह सवाल उठने लगा है। राम मंदिर धन संग्रह अभियान में संघ परिवार के 50 लाख स्वयंसेवक जुटेंगे। बजरंग दल के राष्ट्रीय संयोजक सोहन सोलंकी ने कहा कि राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण के लिए धन संग्रह हेतु 15 जनवरी से 27 फरवरी तक पूरे देश में अभियान चलेगा। इस अभियान में देश भर के संघ परिवार के 50 लाख कार्यकर्ता जुटेंगे। इसके लिए लगभग 10 लाख टोलियां बनाई गई है। 44 दिनों में 5,23,000 गांवों के 13 करोड़ परिवार के 65 करोड़ लोगों से संपर्क किया जाएगा। झारखंड राज्य टेबल टेनिस चैंपियनशिप में पूर्वी सिंहभूम का दबदबा। पूर्वी सिंहभूम की अर्चिता डे ने शानदार प्रदर्शन करते हुए झारखंड राज्य टेबल टेनिस चैंपियनशिप में कैडेट व जूनियर बालिका वर्ग का खिताब जीत लिया है। कैडेट बालक वर्ग में पूर्वी सिंहभूम के सौमिल महतो व जूनियर बालक वर्ग में हजारीबाग के प्रतीक अग्रवाल विजेता रहे।
नए साल में अस्थायी होंगे TSDPL के ठेका मजदूर। नए साल 2021 में Tata steel downstream limited TSDPL के ठेका मजदूर अस्थायी होंगे। इस पर प्रबंधन यूनियन की सहमति बन गई है। अस्थायीकरण को लेकर 2014 में ठेका मजदूरों ने लिखित परीक्षा दी थी, उसमें उत्तीर्ण मजदूरों की मौखिक जांच भी हुई थी। 25,000 करोड़ के चिट फंड घोटाले के लिए दो विशेष कोर्ट। झारखंड में करीब 25,000 करोड़ के चिट फंड घोटाले की अब स्पीड ट्रायल होगी। इसके लिए सरकार ने दो विशेष कोर्ट का गठन रांची में किया है। बता दें, इस घोटाले की जांच सीबीआई कर रही है। जांच पूरी करने के बाद सीबीआई इन्हीं अदालत में आरोप पत्र दाखिल करेगी और फिर स्पीड ट्रायल शुरू किया जाएगा। राज्य में 3,000 से अधिक लोगों का पैसा लेकर चिटफंड कंपनियां फरार हुई है। माओवादियों ने बनाई पूरे साल की रणनीति। झारखंड समेत देश के अन्य माओवादी प्रभाव वाले इलाकों में दिसंबर 2021 तक PLGA साल मनाया जाएगा। हर साल भाकपा माओवादी संगठन के द्वारा 2 दिसंबर से 8 दिसंबर तक PLGA सप्ताह मनाया जाता है। बता दें, इस दौरान सुरक्षा बल माओवादियों के निशाने पर होते हैं, लेकिन PLGA गठन के 20 साल पूरे होने पर अब माओवादियों ने दिसंबर 2020 से दिसंबर 2021 तक पूरे साल PLGA मनाने का फैसला लिया है। ऐसे में खुफिया एजेंसियां व पुलिस खास तौर पर अलर्ट है। लाइन होटल में बिक रही शराब, पुलिस छापेमारी में एक गिरफ्तार। रामगढ़ के रजरप्पा थाना क्षेत्र के पोटमदगा तुम्बाटाड़ स्थित अपना लाइन होटल में शनिवार को पुलिस ने छापेमारी की। यहां काफी मात्रा में अवैध रूप से बिक रही अंग्रेजी शराब एवं देसी शराब बरामद किया गया। इस दौरान होटल मालिक जितेंद्र कुमार को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। रामगढ़ के पंजाब रेजिमेंटल सेंटर में 167 जवानों ने ली शपथ। पंजाब रेजिमेंटल सेंटर के किलाहारी ड्रिल स्क्वायर में शनिवार को भव्य कसम परेड समारोह का आयोजन किया गया। इस दौरान सेंटर के वाइस कोर्स 162 के कुल 167 नव प्रशिक्षित जवानों ने भाग लिया। 4 टुकड़ियों में बटे जवानों ने पवित्र श्रीमद् भागवत गीता व गुरु ग्रंथ साहिब को साक्षी मानकर व राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा के समक्ष मरते दम तक देश व रेजिमेंट के सेवा करने की कसम खाकर भारतीय सेना के सिपाही बने। 10 लाख का इनामी नक्सली प्रशांत माझी गिरफ्तार। गिरिडीह जिले के नक्सल प्रभावित पीराटांड के इलाके में पुलिस कैंप और सीआरपीएफ के अस्थायी कैंप पर हमले को लेकर पुलिस और सीआरपीएफ की लगातार कार्रवाई जारी है। बता दें, सुरक्षा बलों के सहयोग से इलाके में सघन सर्च अभियान चल रहा है। इस दौरान कईयों को पकड़ा गया है, जिसमें महिला नक्सली भी शामिल हैं। जिन लोगों को पकड़ा गया है उन लोगों के संबंध में फिलहाल पुलिस कुछ भी कहने से परहेज कर रही है। बता दें, इन सबों के बीच क्षेत्र में 10 लाख इनामी नक्सली प्रशांत मांझी के पकड़े जाने की चर्चा जोरों पर है।
गुमला से 5 उग्रवादी गिरफ्तार। झारखंड के गुमला जिला में नक्सली संगठन तृतीय प्रस्तुति कमेटी टीपीसी के उग्रवादियों ने शनिवार को हमला किया। पुलिस ने घेराबंदी करके 5 उग्रवादियों को धर दबोचा है। बताया गया है कि बिशुनपुर थाना की पुलिस पर हेलता जंगल में नक्सलियों ने हमला किया। बता दें, उग्रवादियों के हमले में पुलिस वाले बाल बाल बच गए हैं। इसके बाद 5 उग्रवादी पुलिस के हत्थे चढ़ गए हैं। पकड़े गए उग्रवादियों में लातेहार जिला के महुआटांड़ थाना के परही गांव निवासी प्रभात मुंडा, लोहरदगा जिला के सेन्हा थाना के गरगावा निवासी अमित उरांव।